हेलो एबरीबन, आर्मी भरती पर इच्छा के लिए आप आनलाइन क्लास स्टार्ट हो चुका है, तो जो भी छात्र जोइन होना चाहते हैं, तो ये वाट्सप लिंक दिया हुआ है, 7987901796 तो इस लिंक पर आप संपर करके जोइनिंग ले सकते हैं, और इस बैच में टोटल गारंटिट कोशन चलते हैं, जो कि आर्मी एक्जाम में अक्सर पूछे जाते हैं, और अलग से इस पेसल आपको बैच प्रुवाइट किया जाएगा, ट्रेड वाइस, तो सभी ट्रेड के ल आगामी एक्जाम होने वाले हैं, कंड़क्ट होंगे, तो उसमें यहीं से कोशन बनेगे, तो आप क्लास जोइनिंग लेने के लिए, इसमें आप 79879017960 पर संपर करके जोइनिंग ले सकते हैं, प्रेक्टिस सेट 5 का कोशन नमबर 1 देखेगा, सामान गयान के अंतरगत प तो देखे इसमें आप्शन में दिया नहीं है, तो इसलिए इसका आप्शन नमबर D होगा, इनमें से कोई नहीं, फिर नेस्ट कोशन देखेगा, महात्मा गाधी ने असहयोग अंदोलन किस वर्ष शुरू किया, तो इसका आप्शन नमबर A सही होगा, 1920 में सुरू किया था नेस्ट कोशन देखे, आश्ट्रेलिया की राजधानी क्या है, तो आश्ट्रेलिया की राजधानी है, केन बरा, इसका आप्शन नमबर B सही होगा, अंगला कोशन देखेगा, ग्रीन पार्क स्टेडियम कहां इस्तेद है, तो ग्रीन पार्क स्टेडियम इसका आप्शन नम देखेगा, निमन में से कौन सा जीव सबसे प्रथम अंतर्यच में भेजा गया, तो इसका अपसर नомबर B सही होगा, कुत्ता, लाइका नामक, नेजट कौस्टन देखे, मडी का बत्रा किस खेल से समबंधित है, तो इसका option number B सही होगा, table tennis से समंधित है, फिर next question देखेंगे, इसका अंगला question है, भारत के द्वारा बनाया गया, UAB का नाम क्या है, तो इसका option number B सही होगा, निसान्त, अंगला question देखेगा, फरते पूर सेकरी में इवादत खाना किस ने बनाया, तो इसका option number D सही होगा, 28 फरवरी को, अंगला question देखें, हार्ट लाइन क्या है, तो option number B सही होगा, एक दूर संचार कड़ी है, हार्ट लाइन, तो second option इसका सही है, अंगला question देखेगा, बुल फाइंटिंग, किस देश का राश्ट्री खेल है, तो इसका option number C सही होगा, इस्पेन का, next question देखेंगे, चगदा number question देखें, निम लिखित में, कौन सत्योहार, पैगंबर मुहम्मद की जन दिन पर मनाया जाता है, तो देखें, इसका option number D सही होगा, एदुल मिलाद, अंगला question देखें, जली कट्टू खेल किस राज्य में मनाया जाता है, तो देखेंगा, इसका option number D सही होगा, त इदुधार का मात्रक पूछ रहा है, यहां पर, तो इसका option number E सही होगा, एंपियर, अंगला question देखें, दरपन के मद्ध भाग को किस नाम से जानते है, तो देखें, इसका option में दिया नहीं है, तो इसलिए इसका option number D होगा, इनमें से कोई नहीं, next question देखेंगा, गिरती हु सही होगा, लिथियम, सबसे हलकी धातु है, अंगला question देखें, किसी सेल का सही EMF मापन वाले एंतर को क्या कहते हैं, तो देखेंगा, इसका option number C सही होगा, पोटेंसियो मीटर, इसका option number C सही है, अंगला question देखें, नाफ की सलेयन क्रिया होती है, तो इसका option number A सही होगा, सरीशरप से, अंगला question देखेंगे, 23 number question देखें, चर्म के उपरी परत को क्या कहते हैं, तो इसका option number A सही है, epidermis कहा जाता है, चम्रे के उपरी परत को, अंगला question देखें, यक्रत द्वारा स्त्राव किया गया, बाइल कहां जमा होता है, तो इसका option number B सही है, गाल ब्लाडर में जमा होता है अगला कोस्टन देखिए निम्न में से किस में कार्बो हाइडरेट सबसे अधिक पाया जाता है तो इसका आप्शन नमबर A सही है चावल में कार्बो हाइडरेट सबसे अधिक पाया जाता है अगला कोस्टन देखिए खून के परिचलन की खोज किस ने की तो आप्सन नंबर B सही होगा हारवे ने इसी को कहते है रक्त परिसंचन कि खोज बिलियम हारवे ने की थी फिर अंगला कोशन देखेगा यदि किसी घोल के एच प्लस को दस गुना बढ़ाया गया तो पी एच क्या होगा तो पी एच मान एक से बढ़े घटेगा इसका आप्सन नंबर B सही है अंगला कोशन देखेगा निम्न में से सबसे ज़्यादा हाइडरोजन बाइंडिंग किस में पाय जाता है तो इसका आप्सन नंबर D सही हो कुछ आलक है तो इसका आप्सन नंबर C सही होगा ही रा बिद्दूत का कुछ आलक होता है नेक्स्ट कोस्टन देखेंगे यहां से अब गडित का कोस्टन स्टार्ट होगा तो आप से एक एक कोस्टन देखते जाएगा इसमें आपको सरल्विधी मिलेगी देखने को सभी सून दसम्लो सून सून दो प्लस सून दसम्लो सून दो प्लस सून दसम्लो सून सून दो बराबर कुस्टन मार्क तो यहां दसम्लो संख्याए तेन है तो इसलिए दसम्लो तेन यहां एक दूसरे के नीचे चिन लिख लेंगे दसम्लो का फिर उत्तर में भी दसम्लो के नीच आप पहले सून दो है, अब बाद में सून दो है, अब इसको प्लस कर देना है तीनो संख्याओं को तो यहां से जोड़ेंगे तो यहां पर दो आएगा फिर दो और सून जोड़ेंगे यहां भी दो आएगा यहां दो सून जोड़ेंगे तो दो आएगा यहां पर सून आएगा यहां पर सून तो सून दसंबलो सून दो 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 इसका उत्तर होगा तो सून दसंबलो सून दो द तो दो इसका option number A है अंगला question देखेंगे 32 नमबर question देखेंगे यदि एक गाय एक 14 मीटर लंबी रस्षी से बधी है तो वह कितने छेत्र तक घास चर सकती है तो यहाँ पर देखेगा एक ब्रत्ताकार देखेगे यहाँ पर एरिया बनेगा यह 14 cm रस्षी हो गई अब यहाँ पर यहाँ चारो तरफ यहाँ चरेगी तो एक ब्रत्ताकार भाग बनेगा तो ब्रत्त का छेत्फल निकालना है वह जो रस्षी की लंबाई ही यह 14 मीटर है तो यह त्रिज्जा कहलाएगी ब्रत्त की लंबाई हो ब्रत्त की त्रिज्जा होगी यह त्रिज्जा दिया है 14 मी गुणे चौदा यहां पर दो बार लिखेंगे अब यहां पर साथ एकम साथ दूनी चौदा तो देखेगा 22 गुणे दो करेंगे तो 22 दूनी 44 अब गुणे यहां पर यहां पर 14456 हांसिल 5 और यहां पर 1445616616 मीटर स्क्वार होगा एरिया तो मीटर यूनिट दी थी तो इसका आपसन होगा 616 स्क्वार मीटर तो इसका आपसन नंबर 20 है अंगला कोस्टन देखिएगा 33 नंबर कोस्टन देखिए 520 में कौन सी छोटी संख्या का योग करने पर संपूर्ण वर्ग बनेगा या पूर्ण वर्ग बनेगा तो छोटी संख्या जोडने की बात कर रहा है तो जब भी जोडने या घटाने की बात करें तो यहाँ पर भाग विच से वर्ग मूल निकालेंगे तो दो कवर्ग तीन जगे दो लिखना है पहले यह दो दो और दो इस कवर्ग चार इधा लिखना है तो यहां तो घटाएंगे और यहां जूडएंगे तो यहां दो दो जूडएगा तो चार हो जाएगा और यहां पांच में चार घटाएंगे एक होगा यह बीस उतरेगा त 120 अब यहाँ पर 4 का पहाड़ा पढ़ना है इसके बाद कि 12 से जादा हो जाएं मतलब एक श्टेप जाएं तो देखें चार ते यहीं बारा तीन बार में जादा हो जाएगा यहां जोड़ने की बात कर रहा था इसलिए इसमें ध्यान रखना है कि अंतिम श्टेप में एक बढ लेते हैं तो देखे तीन त्रकरनाव 43 यहां गुणा करेंगे तो तीन त्रकरनाव और तीन चौग बार आई 139 तो यह जादा आ रहा है तो तीन बार ही जाएगा एक इस्टेप बढ़ा के यहां पर ध्यान रखना भाग करना है लाश्ट में अब यहां जोड़ेंगे तो यह बड़े मान में छोटे मान घटा लेंगे तो यहीं इसका उत्तर होगा जो जोड़ा जाना होगा तो इसका आंसर ना होगा जोड़ने वाली संक्या तो यह केबल योग जब करने के लिए बोले जोड़ने के लिए तब ही अंतिम स्टेप में एक बढ़ा के अपन भाग यहां दो बार जा रहा था इसलिए हम तीन लिखेंगे तो यहां पर इसका option number 20 होगा अगला question देखेंगे 34 नमबर देखें यदि a plus b plus c बराबर 0 हो तो a q plus b q plus c q कमान क्या होगा तो यहां पर देखें जब भी a plus b plus c बराबर 0 हो तो ध्यान रखेंगे कि a q plus b q plus c q बराबर होता है 3 a b c इस condition पर तो इसको आपको याद रखना है तो इसका option number c सही होगा और अंगला question इसका देखेंगे 35 नमबर देखें यदि 3 a x plus 2 y बराबर गेरा और 2 a x plus 3 y बराबर 4 हो तो x और y कमान क्या होगा तो यहां पर देखेंगे 3 a x plus 2 y बराबर यहां पर गेरा है और दूसरा समीकान दिया है यहां पर 2 a x plus 3 y बराबर 4 तो यह दो समीकान यहां पर दिये हुए है तो समीकान यहां first में देखे तो यह value a1 कहलाती है यहाँ पर यह b1 और यह c1 फिर समीकान second में इसको a2 कहते हैं यह 3 b2 कहलाएगा और 4 यह c2 कमान है तो यहाँ पर देखे जब yaks कमान निकालना होगा direct तो इसमें परवर्त सोत्र लगाएगे यहाँ पर देखे b1 c2 minus b2 c1 यक्स कमान निकालना है तो bc minus bc और 12 21 यह याद रखिएगा serial और बटे यहाँ पर a b minus a b लिख दीजेगा a b minus a b तो इसको 21 12 ऐसे याद कर लेंगे मतलब a2 b1 बन जाएगा यहाँ पर a1 b2 12 12 ऊपर 12 तो bc minus bc नीचे a b minus a b अब मान रख देना है तो देखेगा जब बैलू रखेंगे तो b1 c2 तो यहाँ पर देखे b1 c2 मतलब 2 और 4 अब minus b2 c1 मतलब 3 गुणे गेरा तो यहाँ हो जाएगा 2 गुणे 4 minus 3 गुणे गेरा और बटे में हो जाएगा देखेगा यहाँ पर करा a2 b1 a2 b1 का मतलब यह a2 है यह b1 है तो 2 गुणे 2 और a1 b2 मतलब 3 गुणे 3 तो यहां हो जाएगा 2 गुणे 2 माइनस 3 गुणे 3 बैलूप उट कर देंगे अब इसी को solve कर लेंगे तो यक समाल आ जाएगा यहां पर देखेगा 2 गुणे 4 करेंगे 2 4 को 8 minus यहां पर 11 33 बटे हो जाएगा 2 दूनी 4 और minus 3 कर 9 तो देखे इसी को आगे solve करेंगे तो 8 में जब 33 गटाएघे तो यहां पर देखे 13 में 8 गटाएगे तो 5 और यहां पर 2 बाचा तो 25 माइनस का होगा बटे चार मिननों घटाएंगे तो यहाँ भी माइनस का 5 होगा तो माइनस माइनस कैंसिल आओ फिर 5 एक कम 5 पचम 25 तो यह 5 आ जाएगा यक्स कमान मतलब एक बैलू आ गई 5 इसी तरह Y निकाल लेंगे देखेगा यहाँ पर देखेगा यक्स का फार्मूला BC माइनस BC अब लिखे थे यहाँ पर तो C पर समाब थे तो उसमें Y के लिए C से स्टार्ट हो जाएगा तो Y का फार्मूला देखते हैं तो Y का सूत्र होगा इसका देखेगा Y का जब लिखेंगे तो CA माइनस CA पहले यह लिख लेंगे बटे में तो AB माइनस AB ही रहेगा और यहाँ पर देखे फिर से वह ही रहेगा 12 एककेस और नीचे तो सेम यही 12 ऐसा लिख देते हैं मतलब C1 A2 माइनस C2 A1 पढ़ेंगे और नीचे A2 B1 माइनस A1 B2 अब इसे सूत्र में बैलू पूट कर देना है तो देखें C1 A2 C1 11 है A2 2 है तो गेरा गुणे 2 माइनस C2 A1 मतलब C2 का 4 है A1 का 3 है तो 4 गुणे 3 तो गेरा गुणे 2 और 4 गुणे 3 तो यहाँ देखेगा गेरा गुणे 2 माइनस 4 गुणे 3 और बटे इसी तरह बैलू पूट कर देंगे a2b1-7b2 तो यह तो पुछली बैलू अपर शॉल्फ किये थे माइनस का 5 आया है यक्स वाले मान में तो इसको ज्यों कर त्यों माइनस 5 रखेंगे नीचे हर में माइनस 5 ही आएगा तो यहाँ गेरा दूनी 22 और माइनस 4 तें 12 बटे माइनस 5 अब इसको जब सॉल्फ करेंगे तो यहाँ पर 20 होगा अंस में सॉरी यहाँ पर 10 बचेगा 22 माइनस 12 दस होगा नीचे माइनस 5 तो 5 एककम 5 बांदूनी 10 तो माइनस का 2 आ जाएगा तो यहाँ पर बैलू होगा जाएगी माइनस का 2 और यक्स का माण अभी प्राप्त किये 5 तो यहाँ पर यक्स का माण 5 और y का माण माइनस का 2 तो यह आपसन नंबर d दिया हुआ है देखे यहाँ पर x बराबर 5 y बराबर माइनस 2 यहीं इसका solution होगा अंगला question देखेंगे तो जैसा बोलना है वह इसे करेंगे पहले x को 6 से गुणा करेंगे और 9 घटाएंगे और तथा x को 4 से गुणा करते हैं और 11 मिला देते हैं तो यह दोनों बराबर होता है तो मतलब बराबर x को 4 से गुणा कर देंगे जैसे बोलना है और 11 मिला देना है मतलब इसमें जोड गेरा जोड़ देंगे तो यहाँ 6x-9 यह बनेगा समिकर्ण 6x-9 बरावर 4x प्लस गेरा अब 4x पर चांतर करेंगे 6x के साथ घटेगा तो यहाँ बैलू बचेगी 2x बरावर और 9 इधर ले आएगे माइनस 9 इधर आएगा तो प्लस 9 हो जाएगा तो गेरा 9 20 हो जाएगा तो यहाँ दो एककम दो दो दहम 20 तो यहाँ पर देखे यक्स की बैलू 10 हो जाएगी मतलब यक्स बरावर 10 यहीं फाइंड करना था इसमें तो इसका आप्शन नंबर 6 सही होगा अंगला कोस्टन इसका देखेंगे 10 65 डिगरी माइनस का 25 डिगरी का मान क्या होगा तो देखेगा किसी एक को 90 माइनस ठीटा यहाँ पूरा कौनों की तुरकोन मिति अनपाद बदलेंगे तो देखेगा यहाँ 10 65 को इंछेंज कर देते हैं तो 10 65 को लिख सकते हैं 90 माइनस 25 तो जब 90 में पच्चिस घटाएंगे, तो 65 बचेगा, माइनस pot 25, ये जिएंग गत्यों लिखेँगे, अब इसका formula होता है, ये के फार्मूला होता है, 10 90 minus theta इसको जादी लिखें 10 90 minus theta तो ये बराबर होता है कॉर्ट theta के तो इसी फार्मोले में पूरा कोंड की त्रिकोंड में 30 पार्थ में convert करेंगे तो 10 90 minus theta है तो theta की तो 25 हो जाएगी अभी 65 थी तो 90 में 25 घटाएंगे तब 65 आता है तो theta ये change हो जाएगा मतलब कार्ट 25 हो जाएगा 10 90 minus theta कार्ट theta अब माइनस एक कार्ट 25 हाई है 25 तो ये plus है माइनस है तो cancel हो जाएगे तो 0 बचेगा तो यही इसका उत्तर होगा इसका option number D सही है अंगला question देखिएगा और त्रिकोन मीते के आपको एक साथ एक वीडियो अलग से मिल जाएगा तो आपको जो question यहाँ छूट रहे हैं तो उसको एक साथ करवा दिये जाएगा एक वीडियो में चालिस नमबर देखिए सही बिकल्प चुनो 9 6 square A minus 9 10 square A बराबर question mark तो यहाँ पर देखिए 9 दोनों से दी कामा लेले 9 तो bracket में बचेगा 6 square A और minus यहाँ पर बचेगा 10 square A तो यहाँ पर लिखेंगे 10 square A अब इसका formula होता है सर्शन का होती है देखिएगा 6 square theta minus 10 square theta बराबर value होती है 1 के तो यहाँ पर लिख देएगे 1 इस दोनों की जगे तो इसका सोत्र 1 होगा तो 9 गुणे जब 1 करेंगे तो value आ जाएगी 9 9 एक कम 9 तो इसका option number 20 है अंगला question इसका देखेंगे 41 number question देखिएगा निम्र समीकर्ण में यक्स का मान ग्याब करो तो देखिए यह समीकर्ण दिया हुआ है तो यहाँ पर लिख लेंगे पहले x-3 बटे 3 पर प्लस x-4 बटे 7 और बराबर यहाँ लिखेंगे 2x-1 बटे 5 तो सबसे पहले तो इन दोनों भिनों को हल करेंगे क्योंकि दोनों साइड एक एक भिन होना चाहिए तो यह दो भिन है तो पहले इसको सिंगल भिन में कनवर्ट करेंगे तो 7 का गुना करेंगे इन दोनों के साथ और तीन का गुना करेंगे इन दोनों के साथ और आपस में भी 3 और 7 का गुना करेंगे तो देखेगा, 7 ka yaks से गुणा करेंगे 7 yaks minus, 7 गुणे 3 करेंगे सात रेकी 21, फिर बीच में plus है तो यहाँ plus लिखेंगे, फिर 3 की गुणा yaks से करेंगे 3 yaks, फिर 3 चूख 12, यहाँ minus 12 और बटे हो जाएगा यहाँ पर देखेगा 3 गुणे 7 करेंगे 3 सते 21, और बराबर ये value होगी 2x-1 बटे हो जाएगा 5 अब यहाँ पर इसको solve कर लेंगे तो single भिन कहलाएगी तो देखेगा 7x 3x जुड़ेगा तो 7x-10x हो जाएगा 10x और यहाँ पर 21 और 12 दोनों माइनस है तो जुड़ेगा तो यहाँ पर हो जाएगा माइनस का 33 और बटे हो जाएगा यहाँ पर है 2,1,3 देखेगा और 2,1,3 और यहाँ पर बटे 21 तो यह single भिन हो गई और यहाँ बराबर दिया है 2x-1 बटे 5 अब इसको solve करना है पूरा तिरिया गुणा कर देंगे 5 का गुणा इन दोनों के साथ और 21 का गुणा इन दोनों के साथ तो यहाँ पर देखेगा value find हो जाएगी तो तिरिया गुणा करने पर देखे मिलेगा इसमें समीकर्ण 5 का 10 से कुणा करेंगे 10 पना 50x-5 त्याई 15 की 5 हासिल एक 5 त्याई 15 एक सोला 165 अब बराबर यहाँ पर 21 दोनी 42 42x और माइनस 21 से कम 21 अब इसको हल कर लेंगे 50x में 42x घटेगा तो यहाँ 8x बचेगा बराबर 165 को 55 करेंगे तो यहाँ माइनस 21 है फिर प्लस 165 हो जाएगा पच्छानतर करने पर चीन बदल जाता है तो इसको इस साइड ले आएगे तो प्लस में हो जाएगा यह बाकी माइनस कहीज़ें का त्यों चीन माइनस ही रहेगा और यह 42 X इधर आएगा तो यह भी माइनस हो जाएगा तो इसलिए 50 में 42 घटाएंगे तो 8 X अब 8 X बराबर यहाँ पर देखे 165 में जब 21 घटाएंगे तो 144 होगा क्योंकि 5 में घटाएंगे 4, 6 में 2 घटाएंगे 4, यह 1 होगा यह 144 तो 8 से कैंसील आउट करेंगे 8 घटाएंगे और यहाँ पर देखे 8 घटाएंगे 6, 64 होगा आठाएंगे यह 18 घटाएंगे तो एक्वाल आना चाहिए तो आप्सन से भी स्वाल कर सकते थे लेकिन डाइरेक्ट इस तरह स्वाल करेंगे अंगला कोस्टन देखेगा 42 नंबर कोस्टन है यदी 2 बटे 5 क्विटल चावल की कीमत 180 रुपए हो तो 4 बटे 6 क्विटल चावल की कीमत क्या होगी तो यहाँ पर देखे इसको सौल्फ करने के 2 तरीके हैं लेकिन डाइरेक्ट देखेगा यहाँ पर 2 बटे 5 कुंटल चावल की कीमत दिया है 180 रूपिया तो कीमत को नीचे लिखेंगे और चावल ले दिया है 2 बटे 5 कुंटल अब बराबर आगे पूछ रहा 4 बटे 6 कुंटल चावल की कीमत कितनी होगी तो उसको यक्स माल लेगे बटे की नीचे अब यहाँ पर कुछ नहीं है, तिरियाग गुणा करना है आपस में, तो जब तिरियाग गुणा करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा 2 गटे 5 इंटू यहाँ पर यक्स होगा वबराबर, यहाँ 4 गटे 6 है और गुणे में हो जाएगा 180 चार बटे 6 के गुणे में 180 जाएगा तो यहां से कैंसिल आउट होगा 6 कम 6 6 318 30 हुआ यहां से भी कैंसिल आउट करेंगे 2 1 कम 2 यहां पर देखे 2 2 4 अब इसमें 5 का गुणा कर देंगे बटे में तो 5 का गुणा इस साइट करेंगे दोनों के साथ तो देखेगा यहां देखेगा 5 2 और 30 का गुणा करना है 5 गुणे में जाएगा उपर तो 5 गुणी 10 और 10 गुणे 30 करेंगे तो 300 तो 300 रुपाए होगा कीमत एक तो यह तरीका होता है लगाने और एक दूसरा तरीका इसी का और है यहां पर देखेगा इसको जब हल करेंगे तो 180 और यह जो बटे है तो इसको जब गुणे में लिखेंगे तो इसको 5 बटे दो लिखेंगे यहां पर तो देखें दो एक कम दो दो नहीं आठारा तो 90 गुणे 5 का मतलब होगा 9.45 और एक सून एक कुंटल चावल कीमत हो जाएगा 450 रुपिया लेकिन पूछ रहा है प्रस्ण में कि 4 बटे 6 कुंटल चावल की कीमत तो 4 बटे 6 की निकालना है तो देखेगा 4 बटे 6 गुणे कर देखेंगे 450 तो यहां से कैंसिल आउट करेंगे देखेगा तो यह 6 से कैंसिल आउट हो जाएगा तो 6 एक कम 6 यहां 6 सते 42 और 3 30 गुणे 4 करेंगे तो 300 आएगा तो यहीं 4 बटे 6 कुंटल चावल की कीमत हो जाएगी यहां पर लिख देखेंगे 300 रुपए ऐसे सॉल्प कर स 43 नमबर कोशन है एक कच्छा के कुल चात्रों में से 1 बटे 4 चात्र प्रताप हाउस में 3 बटे 10 चात्र रंजीत हाउस में तथा 3 बटे 20 चात्र सीवा जी हाउस में पढ़ते हैं अब बाकी बचे 18 चात्र चंद्रगुपत हाउस में पढ़ते हैं तो कच्छा में कुल चात् तो सबसे पहले तो एक बटे चार, तीन बटे दस और तीन बटे बीस इसको जोड़ेंगे, तो पहले देखेंगे एक बटे चार, सुरी यहाँ पर चार है, एक बटे चार प्लस तीन बटे दस और प्लस तीन बटे बीस, पहले तीनों भिनों को जोड़ लेंगे, तो यहाँ प पांच कबुना करेंगे तो देखे हर में तो 20 हो गया तो यहां पर 20 आ जाएगा और अंसों को जोड़ लेंगे सीधा सीधा पर कोई प्लस लगा भीक में तो पांच एक कम पांच और प्लस तीन दोनी 6 और प्लस तीन तो टोटल हो जाएगा 6 पांच गेरा गेरा तीन 14 बटी 20 तो यहां पर टोटल आ गया 14 बटे 20 अब सेष कितना बचेगा तो यहां पर देखेए 6 लिखना है तो यहां पर 20 का जीद चवदा भाग हमने निकाल लिया तो तो सेष बचा 6 भाग क्योंको 14 चवदा 6 बीस तो यह सेष बचेगा 6 बटे 20 और जो कि 6 बचे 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 बाब बढ़ावर निकालनेगे वही टोटल चात्रों संख्या होगी भिन में एक ही होती है कुल्चात्रों मतलब संख्या तो याँ पर 6 कम 6-6, 18 koncil out करेंगे फिर 20 ते साट डृब ई बढ़ावर आएगा साट तो यह कुल्चात्र होगी कच्षा में भिन में एक ही टोटल मान होता है तो ये कुल छात्र कच्छा में 60 होगे तो इसका आप्चा नमबर ए सही है अगला कोस्टन देखेंगे इसका 44 नमबर कोस्टन देखें 22.5 मीटर लंबी 33 सेंटी मीटर चौड़ी और 10 मीटर उंची दिवार को बनाने में कितनी इटों की आओ सकता होगी यदि एट की लंबाई चौड़ाई उंचाई क्रमस है 22 सेंटी मीटर 15 सेंटी मीटर तथा 9 सेंटी मीटर हो तथा दिवार पर एक बटे 10 सीमेंट द्वारा बना हो तो प्रस्ण में देखेगा सबसे पहले दिवार की लंबाई चौड़ाई उचाई देखे तो यह मीटर में दिया है लंबाई 22.5 मीटर और चौड़ाई दिया है सेंटी मीटर में तो इसको मीटर में बदलेंगे तो 100 से भाग कर देंगे यहीं पर भागे 100 तो यह सेंटी मीटर में कनवर्ट होगा चौड़ाई उचाई है तो दिवार का आयतन यानि घनाप का आयतन और घनाप का आयतन होता है लंबाई गुणे चौड़ाई गुणे उचाई तो लंबाई थो 22.5 मीटर था गुणे च वड़ाई एकन मीटर में कनवर्ड किये सुन दसम्रों 3,3 मीटर और यहां पर गुणे पुछाई दिया है 10 मीटर तो यहां लिख देंगे 10 मीटर अब यह हो गया घनाप का आयतन टोटल और यह घन मीटर में होगा क्यूब मीटर टोटल आयतन अब कह रहा है यहां पर देखें सीमेंट का हिस्सा निकालना है तो यह पूरी दिवार के आयतन का 1 बटे 10 है मतलब दिवार पर 1 बटे 10 सीमेंट द्वार बना है तो सीमेंट का हिस्सा निकालनेगे फिर इसको माइनस भी करना है तो सीमेंट का हिस्सा होगा दिवार का 1 बटे 10 दिवार के आयतन का तो दिवार का आयतन है देखे 22.5 गुणे 0.33 गुणे 10 का 1 बटे 10 निकालना है तो 1 बट का आयतन अब सिमेंट को छोड़ कर सिमेंट छोड़ कर दिवार का आयतन तो यहां से लिखेंगे सिमेंट छोड़ कर दिवार का आयतन इसी तरह इस सवाल को सॉल्ब करेंगे सिमेंट छोड़ कर दिवार का आयतन निकालेंगे तो पहले तो दिवार का कुल आयतन दिया था यहा 10 और माइनस दिवार कायतन अभी निकाले 22.5 गुने 0.33 यह बैलू पूट कर देंगे अब इसके बाद देखेगा यहाँ पर कामन ले लेंगे 22.5 0.33 दोनों से कामन है तो यहाँ पर आ जाएगा सीमेंट छोड़कर दिवार कायतन 22.5 गुने 0.33 कामन होगा तो यहाँ बचेग 10 और माइनस यहाँ बचेगा एक तो यह नौ कहलाएगा मतलब दिवार का आयतन होगा सीमेंट को छोड़के दिवार के आयतन में एक इट के आयतन से भाग कर देंगे तो संख्या आ जाएगी क्योंकि एक इंट की लंबाई चोड़ाई उचाई दिया है सेंटी मीटर में दि तो सव से भाग करते जाएंगे तो देखिएगा यहाँ पर अब संख्या निकालना है तो दिवार का आयतन यही रहेगा उचाए देखे सेंटीमिटर में है तो मीतर में kणेश करेंगे तो सव से भाग करेंगे जब इसको सव से भाग करेंगे तो देखिए का यह मीटर में कणवर्ड होगा तो सूट दिसमेर दो होगा क्योंको धीडील सम्लाइंगािव जिरोऔर के बाद दर्सम्हु लगेगा तो इसा भी को पूसीट कर लेंगे तो यहां पर देखिए लोड दूमीटर यह और फिर गुने इसको भी 500 से महाँ करेंगे तो सून दसंबलो सून नवा जाएगा इसी को सॉल्ब कर लेंगे तो बैलू आएगी देखेगा यहां दसंबलो के बाद दो अंक है यहां भी दसंबलो के बाद दो अंक है तो इसको कैंसिल आउट कर देंगे दसंबलो यहां पर दसंबलो के बाद एक अंक है तो देखेगा यहां पर 10 लोक बाद 1 अंक लगा है, तो 10 तरह इस्वाल किया जा जाएगा, तो 0-0 हो जाएगा, 1000 तो चैनल आउट हो जाएगा, फिर यहाँ पर देखें 11-12, 12-23, 13-23, फिर यहाँ पर देखें, तीन एक कम तीन तीन पचे 15 तो यहां पर फिर 5 दूनी 10 हो गया यहां पर 10 होगा 5 और 2 का गुणा करेंगे आपस में तो यह बनेगा 10 जो की 00 यहां से पूने कैंसिल आउट हो जाएगा तो अब कुछ नहीं करना 225 बचा और यह 100 है तो मतलब हो जाएगी टोटल संख्या यहां अगला कोस्टन देखेंगे 45 नमबर कोस्टन देखें एक पार्क की लंबाई तथा चवडाई का अनुपात तीन अनुपाते एक है तो लंबाई माल लेंगे तीन यक्स यहां पर माल लेते हैं और चवडाई यक्स माल लेंगे अनुपात में ही आप कहरा है पार्क की परिध और दो मीटर चौड़ाई एक रास्ता बना गया है तो रास्ते को बनाने का कुल खर्च एक दसमलों पांच रुपए प्रतिवर्ग मीटर की लागत से कितना होगा तो देखे सबसे पहले तो लंबाई चौड़ाई दिया है और साथ में परिमाप दिया है तो परिमाप देखे चौड़ाई एक्स माल लिए है और बराबर ये 320 हो गया तो यहाँ पर दो एककम दो एक्स कमा नहीं से निकलेगा देखे यहाँ पर दो एककम दो चक का बारा एकस्तो साथ हो जाएगा 0 लगाएंगा 162 तो यहाँ पर 360 तो रहेस जोड़ेगा तो चार एकस बराबर 40 करेंगे तो 40 त्याय 120 और यहीं से चौड़ाई निकालेंगे तो चौड़ाई देखे कितनी चाँड़ाई यक्स माले है तो ये प्रस्मे तो यक्स बराबर हो जाएगा 40 तो ये लंबाई और चौड़ाई मिल गई आप कहे रहा है कि यहां पर प्रस्ट में कि भीतरी साइड दो मीटर चौड़ा एक रास्ता बना है तो यहां पर जब भीतर तरफ रास्ता बना तो उस रास्ते का छेतर फल का सूत्र होता है डायरेक्ट लिखेगे रास्ते का छेतर फल वो दो मीटर चौड़ा रास्ता है तो रास्ते का छेतर रास्ते की चोड़ाई जो की 2 मीटर है तो यहाँ पर देखे 2 गुणे 2 और लंबाई चोड़ाई यह आयता कार पार की हो जाएगी तो यह अभी अभी निकालें इसको पूट करेंगे हाँ पर तो 120 और प्लस चालिस और माइनस पुणे 2 गुणे 2 और यह ब्रैकेट बन अब यहाँ पर देखे 2 दूनी 4 और यहाँ पर हो जाएगे 160 होगा 1204 ए 160 में 4 घटाएंगे तो 156 154 ए 160 तो यहाँ पर देखे अब गुणा कर देंगे अंदर तो 4 चंग 24 की 4 हासिल 2 4 पंचे 20 22 हासिल 2 4 1 कम 4 4 तो 624 मीटर स्क्वेर आएगा अब यहाँ पर यह च्छेट फल हो गया रास्ते का लेकिन यहाँ पर कह रहा है यह टोटल एरिया है रास्ते का यहाँ पर कह रहा है सवाल की एक दसमलों 500 रुपाई प्रती वर्ग मीटर की लागत से कितना खर्चाएगा तो मतलब एक वर्ग मीटर के खपत यहाँ पर दिया है एक दसमलों 500 रुपाई तो यहाँ पर लिख लेंगे यही पर देखेगा एक वर्ग मीटर का ब्याय एक वर्ग मीटर में खपत यह एक वर्ग मीटर में ब्याय दिया है डेर रुपाई एक दसमलों 500 रुपाई तो हमें निकालना है 624 वर् बुणा करने पर बैलू तो देखेगा यह आपसन दिया होगा 936 रुपए आपसन नंबर इसका एस आई है अब इसके बाद यहां से रिजनिंग के कॉस्चन स्टार्ट होते हैं तो एक एक कॉस्चन कभर करते जाएंगे 46 नंबर कॉस्चन है नीचे दिये प्रस्न संख्या किसी संख्या किसी एक नियम से आगे बढ़ती हैं स्रंख्या में एक संख्या छोट गई है तो छोटी हुई संख्या को रिक्तिस्थान द्वारा दर्सा आया गया है सरंकला के रिक्तिस्थान में आने वाली संक्या क्या होनी चाहिए तो यहाँ पर 46 नंबर में देखे यह लिखा हुआ है तो यहाँ पर लिखेंगे 33, 28 पहले सरंकला लिख लेते हैं 24 फिर question mark है और इसके बाद है देखे 19, 18 तो यहाँ पर देखे 33 में कितना घटाया है यहाँ पर देखे 5, 5 माइनस किया है तो 28 आया फिर 28 में 4 माइनस किया है तो 24 आ गया फिर यहाँ पर 3 माइनस करेंगे क्योंकि सीरियल से देखे पहले 5 माइनस किया फिर 4 माइनस किया फिर यहाँ 3 माइनस करेंगे तो इसका उत्तर होगा 21 क्योंकि 21 में जब 2 माइनस करेंगे तो यहाँ पर एस सिरीज पूरी होती है 19 आया 19 में एक माइनस करने पर ठारा 21 इसका उत्तर होगा आपसर नमबर A सही है अंगला क्वेस्टन देखेंगे 47 नमबर प्रस्टन देखिए तो तार का सम्बंद हो जाएगा जाली से तो यहाँ पर इसका आपसर नमबर B सही होगा अंगला क्वेस्टन देखिएगा 48 नमबर क्वेस्टन है अंग्रेजी और माला को यदि विप्रीत क्रम में लिख दिया जाए C, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z और यह कहलाता है बाएं से यह बाएं से कहलाता है और यहाँ से यदि पढ़ें तो यह दाएं से कहलाता है A, B, C, D तो भी प्रीत क्रम में लिख दिया A से Z तक ऐसे उल्टा फिर कहरा है कि काउन से अच्छरा आपके 22-17 हमे अच्छर के 22-15 हमा होगा अब 22-17 हमा तो एक अब देखे बाएं से पहले 17 हमा देखेंगे क्योंकि 22-17 हमेँ तो बाएं से देखे 112-3-4-5-6-7-8-9-10-53-15-16-17 22-17 हमा गया जे तो एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नौ दस गेरा बारा तेरा चगदा पंदरा तो वापी साय तो वाई होगा तो इसका उत्तर भी होगा अगला कुस्टन देखेगा इसका एक साट कट तरीका है तो उसके लिए डिटेल आपको वीडियो मिल जाएगा तब उसके द्वा क्लाकर नंबर देखे यह यह संबंद का कॉस्टन धेर वाई भाई तो यहां पर दеखेगा दोनों है है तो यहां पर Z है तो यहाँ पर Z लिखेंगे और यहाँ पर माइनस लगाएंगे तो इसकी Y की भी बहन Z होगी क्योंकि दोनों भाई है यहाँ पसमें अब आगे देखें डाइग्राम बनाते जाएंगे इसको फिर कहरा Q का भाई P तो अब यहाँ पर तो कोई लिंकी नहीं हो रहा तो इसको इस डाटा को अभी छोड़ देंगे और Y की बेटी Q है तो Y की बेटी Q है तो बेटी यह पुत्र यह पुत्री नीचे लिखा जाता है तो Y की बेटी Q है तो इसको माइनस लिखेंगे क्योंकि ये पुत्री है अब इसके बाद कहरा है कि Y की बेटी Q है अब कहरा है Q का भाई P है तो मतलब इसका भाई P है तो बगल में इसके लिखेंगे और ये प्लस करेंगे अब ये इतना डाइग्राम बना अब इसी से उत्तर बताना है तो कह रहा कि P का चाचा कौन है तो देखे P का चाचा तो देखे ये तो Y के पुत्र पुत्री है और ये तो इसकी बहन है तो ये दोनों जब पुत्र पुत्री है तो ये बुगा लगेगी क्योंकि इसके पिता है ये दोनों के ये अब पीता की बहन बुगा तो पीता का भाई चाचा होता है तो इसका पी का चाचा कौन है पूछ रहा है तो देखे इसके पीता जी और इसका भाई पीता का भाई चाचा तो यक्स होगा इसका उत्तर होगा यक्स पी के चाचा है यक्स तो इसका आप्शन न वर्तित हो तो उत्तर क्या बन जाएगा तो सबसे पहले इस प्रस्ण को जब हल करना हो तो सबसे पहले समझेगा इसका तरीका यहां पर देखे सबसे उपर होता है नार्थ यहां पर नीचे साउथ फिर इधर दाइं और इस्ट बाइं और बेस्ट मतलब यह उत्तर हो गया नी clockwise या इसी को हिंदी में बोलेंगे दाया और यदि इस तर चले anti-clockwise तो इसको बोलते हैं anti-clockwise को बाया तो यह याद रखेगा clockwise और anti-clockwise तो हमें clockwise चलने पर एक फार्मूला लिखेंगे सूत्र उसी से देखे इसको solve करेंगे सूत्र क्या यह यहां पर यह चल रहे हैं यह तरह चलते हैं तो यह दाया यानि इज़ाइब में पर जैसे नार्थ से एक बार बाएं चलेंगे इधार antiklaus to best मिलेगा तो पहले देखना है फिर बाएं चलेंगे ऐंटी क्लाक्वाइज तो साूथ मिलेगा यह देखिए साूथ चलेंगे यानि बाय चलेंगे तो इस्ट मिलेगा अब 파ष्ण में आ जाते हैं देखे यदि दच्छिन पूर्ब पूर्ब बन जाता है तो दच्छिन पूर्ब का मतलब साउथीस्ट अब साउथीस्ट यह बीच में है यहाँ पर अब यह बन जाता है पूर्ब दच्छिन पूर्ब देखे यहाँ पर है अब यह बन जाता है पूर्ब मतलब यह उत्तर पच्छिम है, पच्छिम बनता है, मतलब यह देखे बाएं घूम रहा है, वो भी आधा घूम रहा है, तो condition समझ में आ रही कि बाएं ही घूमना है, आधा घूमना है, तो कहरा है कि दच्छिन पच्छिम बन जाता है, तो देखे यहाँ पर दच्छिन पच्छिम जो है लेकिन आधा घूम रहा है, तो आगे देखें के यदि इसी तरह परिवर्टित होता रहे तो उत्तर क्या बन जाएगा? तो उत्तर देखे यहाँ पर नार्थ था तो हम यहाँ से लेंगे क्योंकि इसके पहले तो लिखा नहीं है तो यह उत्तर बन जाएगा उत्तर पस्चिम यदि आधा गूमेगे लेकिन बाए तरब गूमेगे भूमना अपने को बाए ही है लेकिन आधा गूमेगे तो उत्तर प तो special अलग से online batch join करना चाहते हैं, जो कि selected question उसमें करवाय जाते हैं, total वहीं से question exam में बनते भी हैं, तो उसके लिए whatsapp link दिया हुआ है, 89, 87, 97, 96, तो इस number पर आप contact करके batch join कर सकते हैं, new batch online batch इस्टार्ट हुआ है, और ये किसी भी trade के तयारी कर रहे हैं आप, तो इस batch को join करने क इसलिए आप, 79, 87, 90, 17, 96 पर contact कर सकते हैं, ये whatsapp link है, तो इसमें इतना ही cover करेंगी